Hello friends, welcome to my channel once again. दोस्तों, जैसा कि आज आप लोग देख रहे हैं, मैं एक नई इंस्टेंट डिश आपके लिए लेकर आया हूँ, जो कि है Kitchens of India ब्रांड की Navratan korma. तो फ्रेंड्स, ये मैंने ऑनलाइन ऐप से मंगाई है और ये देखिए Navratan korma. वैसे मुझे भी ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन ये देखने में लग रहा है मिक्स वेजिटेबल की सब्जी है। तो फ्रेंड्स, ये आईटीसी कंपनी की Kitchens of India ब्रांड की एक और नई Instant recipe है Navratan korma ready to eat. Friends, आगे बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। Thank you मेरे, थैंक यू वेरी मच। तो बिना किसी टाइम वेस्ट करे आगे इसके बारे में बताता हूँ। जैसा कि और इसके ब्रांड हैं, इसको बनाना बहुत ही सिंपल है। केवल आपको इसको किसी फ्राइंग पैन में इसका जो अंदर का कंटेंट है इसको गर्म कर लेना है, या आप माइक्रोवेव भी कर सकते हैं, या आप एक बॉइलिंग वाटर में इसका जो अंदर का पैकेट है वो डाल दें तीन से चार पाँच मिनट के लिए, तो ये रेडी हो जाता है। बिल्कुल ही easy ready to eat simple dish है। अब प्राइस का इसको देखा जाए तो ये वन थर्टी रुपीज़ का है, टू एट्टी फाइव ग्राम्स का पैकेट। और बाकी इसकी मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट वगैरह दे रखी है। काफ़ी लंबी एक्सपायरी डेट है, दो साल तक की। और ये वन थर्टी रुपीज़ की है, मेरे को ऑनलाइन हंड्रेड एंड फोर रुपीज़ की पड़ी थी। आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं या किसी रिटेल स्टोर से भी ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई टाइम वेस्ट करिए इसको अब अंदर से ओपन करके देखते हैं कैसे है ये। तो फ्रेंड्स, अब ये मैंने इसको आ, इसका पैकेट इसका निकाल लिया है। अंदर से भी ये पूरा सील्ड पैक में है और बाकी डिटेल्स तो कुछ खास नहीं दे रखी है। चलिए इसको भी अब ओपन करके देखते हैं कि ये अंदर से कैसा है। इसका मैं यहाँ से पैकेट काट लेता हूँ। ये देखिए, अंदर से तो काफ़ी थिक की ग्रेवी लग रही है। चलिए इसको मैं एक बोल में कर लेता हूँ और फिर दिखाता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स, ये मैंने अब इसको एक बोल में कर लिया है और ये देखिए काफ़ी थिक सी ग्रेवी है और काफ़ी सारे इसमें जो हैं वेजिटेबल्स पड़े हैं, जैसे मटर है, गाजर है और पनीर के भी कुछ पीसेस मेरे को दिख रहे हैं और बीन्स हैं। तो काफ़ी देखने में तो काफ़ी टेस्टी सा लग रहा है। बाकी इसको मैं एक बार माइक्रोवेव कर लेता हूँ और मेरे हिसाब से ये दो लोगों के लिए सफिशिएंट है। तो चलिए एक बार इसको माइक्रोवेव कर लेते हैं, फिर फाइनली इसको दिखाता हूँ मैं आपको।
तो फ्रेंड्स, ये मैंने जो ये Navratan korma है फाइनली मैंने माइक्रोवेव कर लिया है और थिकनेस वाइज तो काफ़ी अच्छा है और काफ़ी सारे इसमें जो वेजिटेबल्स हैं, मोस्टली इसमें पनीर और कैरेट और हरी मटर और बीन्स दिख रहे हैं। बाकी इसमें जैसे दिख रहा था काजू वगैरह तो कुछ नहीं है। और टेस्ट वाइज भी ये सो सो है, कुछ ख़ास नहीं है, जैसा कि मैं टेस्ट करके बता पा रहा हूँ आपको। इसमें एक तो थोड़ा सा नमक भी मुझे कम लग रहा है और जो इसके स्पाइसेस हैं वो अच्छी तरीके से आ, वो नहीं हुए हैं, फ्राई नहीं हुए हैं मुझे लगता है। इसमें स्पाइसेस का बड़ा ही रॉ सा फ्लेवर आ रहा है। तो ओवरऑल, और ये स्पाइसी भी नहीं है बिल्कुल भी, बिल्कुल ही थोड़ी सी मीठी सी और बिल्कुल ही फीकी सी लग रही है मेरे को। इसको मुझे थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा आगे और खाने के लिए। तो ओवरऑल ये सो सो है प्रोडक्ट। हाँ, एक बार के लिए आप ट्राई कर सकते हैं, बट अगर आप स्पाइसी और पसंद करते हैं खाना तो ये बिल्कुल ही मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। बाकी ओवरऑल ठीक है, मैं अगर पाँच में से रेटिंग देनी हो तो मैं केवल ढाई या तीन दूँगा, इससे ज़्यादा नहीं। तो थैंक यू वेरी मच. अगर आपको ये मेरा रिव्यू पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you very much.